उत्तरप्रदेश के मउजुले में उस वक्त हडकम मच गया जब एक लापता एक बच्चे का शब चिमनी में लटका मिला वही आसपड़ोस के लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी मौके पर पहुंची पुलिस ने बच्चे के शब को पोस्ट माटम के लिए भेज दिया जानकारी के मताबिक मामला कोपागंस थाना छेतर के कुर्थी जाफर इलाके का है यहां मिर्तक के परजन ने बताया कि गाओं के ही अजीज नाम के लड़के ने कबूतर पकड़ने के बहाने उबेदिल्ला को अपने साथ ले गया वही जब शाम हुई तो हमने बच्चों को तलाशना शुरू किया वह जब लोगों ने भट्टे पर जाकर देखा तो वहाँ चिमनी में बच्चे की लाश पड़ी दिखी सूचना मिलने पर मौके पर पहुँची पुलिस ने शब को कबजे में लेका पोस्ट माटम के लिए भेज कर आगे की कारवाई शुरू कर दी है तो उसने कहाँ कि अपने बाप से बात कर रहा हुआ त्यहीं जब बात कराने के लिए उस नंबर पर बाप द्वोरा डायल किया गार है तो स्विच आप पता है बट्टे पे जा करके बट्टे की तलाशी लेना शुरू की है अंदर बिलकुछ चिमनी के बास अंदर जहां प्रेला डालायाता है वही यह रसी से कसी हुई गर्दां इसमें बच्चे की लास मिले अजीज की लड़का अजीज अपने साथ कमाने ले लाता है और उसको पता है अजीज के घट पूराइगा अजीज मिला नहीं हुई उसके परिवारों और पुलीस के साथे से बच्चे में उसकी घट बाड़ी हुई अजीज की बच्चे में इसकी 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 बच